जारखंड का वह कौन सा किर्केटर जिसे कहा जा रहा है लिटिल धौनी। जारखंड का एक ऐसा आदिवास्ति खिलाडी जिसका नाम मुंबई इंडियन से जुड़ चुका है। और ट्रेनिंग के लिए इंगलेंड भेजा जाएगा। हुनरो टैलेंट की बात करें तो जारखंड हमेसा से ही सिर्ष अस्थान पर रहा है। यहां के यूकों ने अपने हाथों में सफलता की लकीर खिच दी है। यहां के यूवक अपने परिश्रम और लगन से जारखंड का नाम रोसन कर रहे हैं। हौकी फुटबॉल और तिरंदाजी जैसे खेल में दुनिया भर में अपनी पहचान रखने वाले जारखंड के ट्राइबल प्लेयर्स अब किर्केट के दुनिया में भी दस्तक दे रहे हैं। पिता करते हैं राची एयरपोर्ट पर गाट की नोकरी अब करेगा मता पिता का नाम रोसन। जब भी राची सहर का नाम लिया जाता है तब फैंस के जहन में सबसे पहले टीम इंडिया के पुरुव कफ्तान MS धौनी का नाम आता है। लेकिन अब एक और खिलाडी का नाम सामने आ रहा है। जब MS धौनी की जगह को पूरा कर सकते हैं और आने वाले समय में टीम इंडिया में दिखाई दे सकते हैं। रॉबिन का तालुक अतीज साधान परिवार से है। रॉबिन के पिता एक रिटार्ड आर्मी है और मा ग्रिहनी है। भर में दो बहने हैं। पिछले साल भी रॉबिन ने लखनव सुपर जाइंट्स मुंबाइ इंडियन्स कुलकता नाइट राइडर्स इन सभी टीमों के लिए IPL ट्रायल में हिस्सा लिया था। पर वस सेलेक्शन से चूप गय थे। रॉबिन मिंज ने बताएं कि वे आठ साल की उम्रे से ही किर्केट खेल रहा हैं और उनका जूनून किर्केट के परती हमेशा से रहा है। वे गुमला जीले के निवासी हैं और अपनी किर्केट परतीभार राची के सोनेट किर्केट कलब में चंचल भटाचारे, SP गौतम और आसिप हक के मेंटर्शिप में निखारते आये हैं। रॉबिन मिंज के सेलेक्षन से जारखन के लोगों में उनके परिजन और लोगों में खुसी की लहर दोड़ गई है। वहीं उन्हें बधाई देने के लिए लगातार लोग उनके घर पहुँच रहे हैं। काफी कमर के प्रती रुची देखकर पिता ने उसे एकेडमी ज्वाइन करने को कहा तो मा उसे एकेडमी तक हर रोज छोड़ने जाती थी। जारखन के इस उभरते खिलाडी को आप भी देन धेर सारी सुब काम ना है। धौनी और इसान किसंद की तरह या खिलाडी भी आई पील और भारतिय टीम में खेलते नजर आए।